अर्ज करती हूँ कोई साज तो छेड़ो गजल की बात करो कोई साज तो छेड़ो गजल की बात करो बहुत हो चुकी बाते अमल की बात करो ये अंधेरा मुकदर ना बन जाए कही उठो कुछ रदो बदल की बात करो उठो कुछ रदो बदल की बात करो माना मू में जबान है सबकी कहने सुनने में कुछ तो अकल की बात करो मसले आहो फुगा से कम नहीं होते मसले आहो फुगा से कम नहीं होते बैठो सोचो और हल की बात करो बैठो सोचो और हल की बात करो अब मैं एक नजम सुनाती हूँ नजम का उन्वान है एक बेटे के नाम मा का खत आजकल बहुत से लोग मा पे गजल नजम लिख रहे हैं लेकिन मेरी थोड़ी नजम उनसे डिफरेंट है क्योंकि मा जो है वो अपने बेटे से कुछ कह रही है उमीद है आपको पसंद आएगी और अगर कुछ गलात हो तो प्लीज माफ कीज़गा क्या तुम मानोगे अगर मैं कहूं तुम्हारे बच्पन के खातिर रात आँखों में गुजारी है तुम्हारे बच्पन के खातिर रात आँखों में गुजारी है तुमको बाहों के पालने में जुलाते हुए कुछ अलफाज लोरियों के सुनाएं है क्या तुम मानोगे अगर मैं कहूँ कई कई दिन मैं अपने बाल नहीं बानती थी मगर तुमको सजाने सवारने के खातिर कई कई दिन मैं बाल नहीं सवारती थी तुझे तुमको सवारती थी सजाती थी काजल का टीका लगा के नजर उतारती थी अगर मैं कहूं क्या तुम मानोगे क्या तुम जब बीमार हो जाते थे कि जब तुम बीमार हो जाते थे तो एक पल के लिए नहीं सोती थी ना खाती थी ना पीती थी बस अपने खुदा से तुम्हारी खैर मांगा करती थी कितना डड़ती थी किसी अन्होनी से अगर मैं कहूं क्या तुम मानोगे मुझे तुम चाहते हो ये मुझे पता चला है तुम्हारी शायरी से मुझे तुम चाहते हो ये मुझे पता चला है तुम्हारी शायरी से मा तुम मेरी दुनिया है मेरी काइनात है यही लिखा है ना तुमने मेरे लिए क्या तुम मानोगी अगर मैं कहूं क्या तुम मानोगे अगर मैं कहूं कभी निहारा है तुमने मेरी सूनी आखों को क्या तुम मानोगे अगर मैं कहूं कभी नहारा है तुमने मेरी सुनी आँखों को क्या तुम जो तुमसे बस तुम्हारे कुछ पल की तलबगार है जो तुमसे तुम्हारे कुछ पल की तलबगार है जो तुम दे नहीं सकते क्योंकि तुम बहुत मसरूफ हो क्या तुम मानोगे अगर मैं कहूं ये तोफे तुम जो लाए थे बेमानी लगते हैं मुझे ये तोफे जो तुम लाए थे बेमानी लगते हैं मुझे ये शायरी बस महज एक दिवखावा लगती है मेरी आँखों की ठंडक मेरे लखते जिगर तुम हो अगर तुम दे सको तो अपने कुछ पल मुझे दे दो जो आज कल तुम इंटरनेट पे गुजारते हो अगर तुम मानोगे मैं कुछ कहूं तो Thank you